सल्मान खान सिर्फ एक एक्टर ही नहीं बलकि कई लोगों के लिए वो मसीहा भी हैं सल्मान पर लोगों का करियर बरबाद करने का आरोप लगता रहा है लेकिन जिनका करियर उन्होंने बना दिया वे उन्हें भगवान मानते हैं सल्मान को भगवान मानने वालों की कड़ी में एक नाम उनके बॉडिगार्ड शेरा काफी आता है शेरा पिछले 20 सारों से सल्मान के बॉडिगार्ड हैं शेरा एक सेक्ष फैमली से बिलॉंग करते हैं उनका असली नाम गुरमीद सिंग जॉली है 1995 में एक पार्टी के दोरान शेरा के मुलाखात सल्मान खान से हुई इसके बाद एक बार सल्मान खान चंडी गढ़ गए जहां भीड में वो बुरी तरह से फस गए तब सोहिल ने सोचा कि सल्मान भाई को किसी भी अच्छे बॉडिगार्ड की जरूरत है सोहिल शेरा के फिजीक से काफी इंप्रिस थे जिसके बाद शेरा को सल्मान खान का बॉडिगार्ड बनाया गया तब से लेकर शेरा सल्मान का साया बनकर उनके साथ रहते हैं शेरा भले ही एक मात्र बॉडिगार्ड हो लेकिन वो करूण पती भी है सिल्मान खान उन्हें अच्छी खासी सेलरी देती है आपको बता दे कि शेरा को 15 लाख प्रती माह के हिसाब से सेलरी बिलती है यानि कि साल की सेलरी दो करूंड रुपै बॉलिवुड में शायदे किसी एक्टर के बॉडिगार्ड की सेलरी इतनी होगी शेरा मिताभ बच्चन जैसे कलाकारू को भी सिक्ख्योटी दे चुके है टीम इंडिलिंग्स